गुड इवनिंग दोस्तों, और आज आपसे आपके सामने एक बड़ा वैकेंसी लेके आया हूँ और एक वीडियो दो दिन, तीन चार दिन के बाद ये वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें एक बहुत ही बड़ा वैकेंसी आई हुई है UPPSC में, जिसके बारे में आज बात करेंगे। तो ये एक बहुत ही बड़ी वैकेंसी निकाली UPPSC ने, जिसमें एक बड़ा पोस्ट निकला है, लगभग ढाई हज़ार अप्रॉक्सीमेटली ढाई हज़ार पोस्ट निकला है, जिसमें मेल के लिए लगभग वन एटी, वन सेवेंटी पोस्ट है और फीमेल के लिए लगभग 2200 पोस्ट है। तो ये एक बड़ी वैकेंसी है और सबसे बड़ी खुशखबरी एक और है GNM स्टूडेंट के लिए, जो काफ़ी मैसेज कर रहे हैं, वो आगे हमारी वीडियो को देखेंगे तो समझ में आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम वीडियो को फटाफट। और ये जो UP Uttar Pradesh public service commission की साइट है, आप स्क्रॉल करके देख रहे हैं, वहाँ नोटिफिकेशन जो है लाइव है। तो आप क्या करेंगे, जो लाइव नोटिफिकेशंस पे जो है हमें क्लिक करना है और जैसे ही लाइव नोटिफिकेशन जो चल रहा है उस पर आप क्लिक करेंगे तो जो है आपका वो यूपी पब्लिक जो सर्विस कमीशन के थ्रू जो ये वैकेंसी आई है staff nurse की, वो उसका एडवर्टाइजमेंट ओपन होगा और आगे की फॉर्म की प्रोसेसिंग भी आप प्रोसीड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इसमें क्या करना है, जैसे ही आप लाइव ये एडवर्टाइजमेंट पढ़ेंगे तो उसके बारे में हम बात करते हैं। तो आप ये एडवर्टाइजमेंट में देखेंगे, यहाँ पे लिखा है कि यूज़ इंस्ट्रक्शन, तो आपका इंस्ट्रक्शन भी दिया हुआ है कि किस तरह से आप फॉर्म भर सकते हैं। व्यू एडवर्टाइजमेंट, आप एडवर्टाइजमेंट भी पढ़ सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें मांगी गई है, फ़ीस कितनी है, वो आगे मैं बताऊंगा कि इसमें कितनी फ़ीस ली जा रही है और उसके साथ-साथ अप्लाई कैसे करते हैं। तो इसमें एक नया चीज़ आया है ओटीआर प्रोसेस। तो आप बिना ओटीआर के रजिस्ट्रेशन फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ओटीआर कैसे हम आगे प्रोसीड करेंगे, ओटीआर रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, उसके लिए भी हम आगे देखते हैं। तो हम सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे जो दिख रहा है अप्लाई, अप्लाई करके बटन दिख रही है, वहाँ पे एक ग्रीन कलर का अप्लाई का जो है, वहाँ पे अप्लाई पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपसे आगे एक नंबर मांगा जाएगा। ओटी आपसे पूछा जाएगा कि आप ओटीआर रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं। अगर एग्जिस्टिंग हैं तो आप वो नंबर डाल के फॉर्म को प्रोसीड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो उसके बारे में बात कर सकते हैं। तो हमें सबसे पहले ये देखना है कि इसमें क्या मांगता है। जैसे ये देखिए, हम क्लिक किए इस पर, तो इस पर ये क्या मांग रहा है, सबसे पहले ये आपकी वैकेंसीज आ गई ऊपर, है ना, staff nurse एग्जामिनेशंस। और इसका सबसे अहम बात, इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म का, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि लास्ट डेट क्या है सर, और फॉर्म छूट जाती है कभी-कभी। तो 21 सितंबर जो है इसका लास्ट डेट है, फॉर्म अभी लाइव है, आप डाल सकते हैं। तो 21 सितंबर जो है इसका लाइव जो है लास्ट डेट है। और सबसे पहले और इसमें देखेंगे आपका जो मेल के लिए जो है 171 पोस्ट है और फीमेल के लिए 2059 पोस्ट है समथिंग।
है ना। तो इतना लगभग पोस्ट है, मतलब लगभग 2200 पोस्ट निकाली गई है UPPSC के थ्रू। ये बहुत ही बड़ी वैकेंसी है और एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप लोग के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी वैकेंसी है। तो इसको हम आगे देखेंगे कैसे फॉर्म भरना है हमें और इसमें क्या सिलेबस है, है ना, क्या क्या सिलेबस दिया गया है। तो यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले हम देखिए कि एसेंशियल क्वालिफिकेशंस डिटेल क्या क्या आपका रिक्वायरमेंट है। तो बहुत मेरे से कल ही बच्चे कुछ पूछ रहे थे कि सर हम GNM हैं क्या फॉर्म डाल सकते हैं? तो ऑफ कोर्स बच्चे आप लोग डाल सकते हैं, क्योंकि आप देखेंगे सामने यहाँ पे दिया गया है कि बीएससी नर्सिंग या GNM या जनरल मिडवाइफरी डिप्लोमा किया हुआ है किसी ने, तो GNM किया हुआ है, कोई बीएससी नर्सिंग किया है और वो Uttar Pradesh nursing registration council में रजिस्टर्ड होना चाहिए, वो मैंडेटरी है। आपको यूपी नर्सिंग काउंसिल में रजिस्टर्ड होना बहुत ही मैंडेटरी है। उसके अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हैं तो आप फॉर्म नहीं डाल सकते हैं। तो जी एन और यहाँ पे कहीं भी एक्सपीरियंस के लिए दावा नहीं किया गया है। तो आप GNM जो हैं वो बिल्कुल फॉर्म डाल सकते हैं। अगर आप B G N M pass out हैं और आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, आपके पास रजिस्ट्रेशन है उत्तर प्रदेश काउंसिल का, तो आप ज़रूर फॉर्म डाल सकते हैं। और फॉर्म के लिए जो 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 पैसा दिया गया है, तो इस वैकेंसी में एक ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि आपको जो है GNM के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, ना ही बीएससी के लिए। बस हमेशा आपको ध्यान रखना है कि कोई भी स्टेट की वैकेंसी होती है तो उसमें रजिस्ट्रेशन ज़रूर वो अपने स्टेट की मांगते हैं। सारे ज़्यादातर स्टेट, चाहे आप बिहार गवर्नमेंट के स्टेट गवर्नमेंट की फॉर्म डाल रहे हैं, चाहे एमपी गवर्नमेंट की डाल रहे हैं, चाहे सीजी कोई भी स्टेट गवर्नमेंट की फॉर्म डालेंगे, तो वहाँ का जो स्टेट काउंसिल है वहाँ का रजिस्ट्रेशन जो होता है मैंडेटरी होता है। इसी तरह ये उत्तर प्रदेश जो सर्विस कमीशन है, पब्लिक सर्विस कमीशन है, UPPSC है, ये भी उत्तर प्रदेश की रजिस्ट्रेशन के लिए आपको दावा करती है। तो आप उत्तर प्रदेश में रजिस्टर्ड हैं तो बिल्कुल ये फॉर्म डाल सकते हैं और <clears throat> आपको इसके लिए कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, है ना। तो फीस स्ट्रक्चर के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि फीस स्ट्रक्चर बहुत ही मिनिमम है, है ना। तो यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर जब देखेंगे आप तो यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी के लिए only one twenty five rupees है, है ना, और ई डब्ल्यू एस के लिए वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है, है ना। बाकी कैटेगरीज़ के लिए जो दूसरे कैटेगरीज़ हैं उनके लिए बहुत ही मिनिमम फीस है, लाइक ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक है फीस। फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए आप देखेंगे तो ओनली ट्वेंटी फाइव रुपीज़ जो है उनका फीस यहाँ पे है। और एक सर्विस मैन है उनका भी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। आगे फिर देखेंगे फॉर्म में जब आगे आप जाते हैं तो आगे यहाँ पे ये ओ टी आर रजिस्ट्रेशन आपसे माँगता है, तो O T R registration authenticate ये यहाँ पे ओटीआर हाँ ओटीआर से आप यहाँ से पूछा जाएगा कि आप ओटीआर रजिस्टर्ड हैं या नहीं हैं। तो आप जैसे ही आप देखेंगे ऊपर भी यहाँ पर रेड कलर में आ रहा है कि आपको प्रीवियसली इस फॉर्म में अप्लाई करने से पहले आपको प्रीवियसली ओटीआर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो ओटीआर रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे? तो हम जैसे देखेंगे आप यहाँ पे जहाँ पे रेड कलर की साइन दिख रही है, आप यहाँ पे ओ टी ओ टी आर के साथ जैसे ही आप ओ टी आर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ओ टी आर लिखा हुआ है, जैसे जैसे मैंने क्लिक किया इस पर तो यहाँ पे ये खुलेगा। तो यहाँ पूछा जाएगा कि ओ टी आर जो है आप सर्वर पे क्लिक करेंगे येस या नो, कि आप ओ टी आर रजिस्टर्ड हैं या नहीं है। तो मैंने नो किया यहाँ पे, तो जैसे ही नो करेंगे तो आपको ओ टी आर रजिस्ट्रेशन के लिए वो बोलेगा। तो यहाँ पे सिंपल सा है, साइन अप कीजिए, आपके सारे डिटेल्स मांगे जाएंगे, नाम, फादर्स के नेम, मदर्स नेम, आपके mobile numbers, registered email ID है ना, आपके फ़ोटोज़, आपके साइन है ना, आपके पूरे details, address, category, date of birth और सारी चीज़ें मांगी जाएगी। आपकी हायर स्कूल क्वालिफिकेशंस क्या है। जैसे ही इस पर रजिस्टर्ड करेंगे है ना, तो आपके मेल पे, आपके मेल पे या मोबाइल नंबर पे ओ टी आर आपको प्राप्त हो जाएगी। तो आप जैसे ही वो ओ टी आर नंबर आपको मिलेगा तो उसके थ्रू आप वो पूरा डाल सकते हैं। जैसे मैंने फिर वापस उस पेज पे आया और मैंने ओ टी आर पे क्लिक किया यहाँ पे वो फॉर्म अप्लाई करने के लिए। तो आप जैसे ही ओ टी आर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फिर मैंने ये ओ टी आर में यस किया, तो यहाँ पे यस करते ही वो ओ टी आर नंबर मांगेगा। तो आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड करेंगे तो आपके मेल पे आ जाएगा। तो वो नंबर जैसे ही आप डालेंगे तो आपकी पूरी जो डाटा है वन टाइम रजिस्ट्रेशन की, आपने जितने डिटेल्स डाले हैं वो सारा जो है वो आपको रिट्राइव हो जाएगा आपके फॉर्म में। आपके फॉर्म में वो पूरा डाटा आपके आ जाएंगे और आपका फॉर्म फिर आप सबमिट कर सकते हैं। तो बिना ओ टी आर रजिस्ट्रेशन के आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा, इसका ज़रूर ध्यान रखेंगे। तो ये एक नया चीज़ है और इसके लिए एक ये फ़ायदा भी है कि अगर आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर दिया तो कोई भी कोई भी आपका UP Uttar Pradesh public service commission की कोई भी आयोग की वैकेंसी आती है तो आप उस वैकेंसी को सिर्फ उस ओ टी आर के साथ डालेंगे तो आपकी पूरी डिटेल वो खुद ही डाटा ले लेगी रिट्राइव, है ना। जैसे ये बी एच यू भी करता है, बी एच यू के साथ भी ऐसे बी एच यू में भी कोई फॉर्म डालते हैं तो इसी तरह से वो आपकी डाटा को रिट्राइव, पुराने डाटा भी आपके रिट्राइव हो जाएगा खुद ही बाय खुद, जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा है। तो चलिए अब देखते हैं कि इसमें सिलेबस क्या है। तो UPPSC का जो सिलेबस है वो कॉमन है हमेशा की तरह। उन्होंने अब जो कमीशंस के सिलेबस होते हैं, जो आपके नर्सिंग सब्जेक्ट से जो है सिक्सटी परसेंट आएगा और फोर्टी परसेंट जो होते हैं उनके जीके, हिंदी, मैथ्स, रीजनिंग, ये सारी चीज़ें रहती हैं। इसका प्रीवियस पेपर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शेयर करूंगा, तो आप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी क्योंकि एक बहुत बड़ी वैकेंसी है। तो आप हमारे वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिए, जैसे पहले वीडियो में आपने दिया था, और ढेर सारा सब्सक्रिप्शन दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पेज पे जाके मुझे डीएम कर सकते हैं और मैं आपको पूरी चीज़ें डिटेल्स और भी बता सकता हूँ। आपको कोई प्रीवियस क्वेश्चंस पेपर के रिलेटेड भी पेपर्स भी चाहिए तो मैं उस पेपर का पीडीएफ आपको शेयर करूँगा, ज़रूर शेयर करूँगा। और <clears throat> आप मेरे इंस्टा पे जाके डीएम कीजिएगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. फिर मिलते हैं दोस्तों।